बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इसराइल के मौजूदा हालात बहुत ज्यादा खस्ता हैं और इसके एक दो नहीं छह बड़े इंपॉर्टेंट रीजंस हैं। Political instability, economic problems, security issues, internal religious tension, breakup with West. ये पहले की तरह नहीं है, इसमें एक चाइनीज सॉस वाला ट्विस्ट आ गया है। लास्ट में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट रीजन है वो है रशियन इन्वेजन ऑन यूक्रेन और चाइना ताइवान टेंशन। अब कैसे, इसे मैं आगे आपको बताने वाला हूं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे कि इन छह में से इसराइल के लिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम्स कौन सी हैं, तो वो सिक्योरिटी इश्यूज और Political Instability है। लेकिन भारत में सोशल मीडिया पर बैठे जितने भी इलिटरेट पॉलिटिकल साइंटिस्ट हैं वो सब कहेंगे कि इसराइल में सब कुछ ठीक है, लेकिन उनकी सपनों की दुनिया में, क्योंकि हकीकत बहुत ज्यादा अलग है। अगर मैं सिर्फ सिक्योरिटी की ही बात करूं तो बीते कुछ महीने इसराइल के लिए बहुत ज्यादा खराब गए हैं, या आप ये कह सकते हैं कि 2022 ही बहुत ज्यादा खराब गया है और सिचुएशंस फर्दर बिगड़ती हुई जा रही हैं और बिगड़ेंगी। कैसे? अगर आप कुछ दिनों पहले की बात करेंगे तो जॉर्डन वैली में इसराइल की सोल्जर्स की एक बस पर पैलेस्टीनियंस ने अटैक किया था और उसमें एक सिविलियन भी घायल है, छह सोल्जर्स भी बुरी तरह घायल हैं, इनमें से कई लोगों की जान भी जा सकती है। अब ये जो हमला हुआ है इसमें सिविलियन इसलिए है एक, क्योंकि वो ड्राइवर था। एक Palestinian ने कुछ महीने पहले बनाई ब्राक स्ट्रीट पर फायरिंग की थी जिसमें छह इसराइली मारे गए थे। सेम ऐसी ही सीरीज ऑफ इंसिडेंट्स अप्रैल के शुरुआती तीन हफ्तों में हुए थे, जिसमें जब इसराइली मिलिट्री ने west bank के अंदर अपना ऑक्यूपेशन बढ़ाना शुरू किया और जमीन को सेटलर्स को देना शुरू किया, तो पैलेस्टीनियंस ने जवाबी कार्रवाई में चौदह के करीब इसराइलियों को मार दिया था, जिसमें तीन पुलिस वाले और एक पुलिस हेड था। साथ में एक और शूटिंग हुई थी डेजिंगॉफ स्ट्रीट पर, वहां पर तीन के करीब इसराइली मारे गए थे। फ्राइडे में, अगर आप लास्ट फ्राइडे की बात करें तो उसमें भी एक बड़ा स्टैब अटैक हुआ एक सोल्जर के ऊपर। और ये एक दो अटैक्स नहीं है, एक सीरीज ऑफ अटैक है बड़े लेवल पर। पुलिस, आम लोग और जो सिक्योरिटी पर्सोनेल है इसराइल के, ये मारे जा रहे हैं। पहले क्या होता था, ये लोग एक साथ मिलकर एक षड्यंत्र रचते थे। इसराइली सेटलर्स के हाथ में इसराइली मिलिट्री हथियार दे देती थी और इसराइली फौज के पास खुद तो हथियार है ही, ये सारे एक साथ जाकर पैलेस्टीनियंस की जमीन छीनकर इन्हें दिलवा देते थे और उन लोगों के पास कोई ऑप्शन बचता नहीं था और वो चुप रहते थे। लेकिन फिलहाल के लिए सिचुएशंस बदल गई हैं। अब पैलेस्टीनियंस जवाब दे रहे हैं और जवाब में इन सब का हिसाब किताब कर रहे हैं। और इसके तीन बड़े इंपॉर्टेंट रीजन हैं इस जवाबी कार्रवाई के। पहला, इसराइल के अंदर Political Instability है, उनके पास कोई एक ऐसा लीडर नहीं है जो कंट्री को रिप्रेजेंट कर सके, सिक्योरिटी में रिफॉर्म्स ला सके और कंट्री में रिफॉर्म्स ला सके। दूसरा, यूरोप और अमेरिका मतलब इसराइल के पॉलिटिकल डैड्स, उनका फोकस इस वक्त इसराइल पे ना होकर दो अलग जगहों पर है, रशिया और चाइना पर। रशिया और यूक्रेन के बीच में जो जंग चल रही है उसमें, और दूसरी तरफ चाइना और ताइवान में जो टेंशन है वो इस तरफ हथियार दे रहा है और उस तरफ के लिए फंड रेस कर रहा है। मतलब दोनों साइड में हथियार और पैसे को लेकर एक होड़ है, जिस वैक्यूम को यूनाइटेड स्टेट्स और वेस्टर्न नेशंस वहां जाकर फिल कर रहे हैं, उनका ध्यान इसराइल पर है ही नहीं। और तीसरा एक और इंपॉर्टेंट रीजन है, इसराइल का सबसे बड़ा पॉलिटिकल डैड मतलब यूनाइटेड स्टेट्स इस वक्त उससे नाराज है। जो बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन इस बात से खफा है कि बीते दो साल से इसराइल चाइना के साथ अपने रिलेशंस को मेंटेन करने की कोशिश कर रहा है, जिसको लेकर इसराइल के स्टेट बैक्ड मीडिया और अखबारों को सफाई भी देनी पड़ रही है। लेकिन सोशल मीडिया पर फुदकने वाले बंदरों के हिसाब से अभी भी इसराइल दुनिया का सबसे ताकतवर देश है और दुनिया की सबसे सेफेस्ट कंट्री है, बेशक वो जंगल ही क्यों ना बन गया हो। अब आ जाओ Political Instability पर। बीते तीन साल में इसराइल में पांच बार इलेक्शंस हुए हैं, लेकिन कोई भी पॉलिटिकल पार्टी मेजोरिटी के आंकड़े तक नहीं पहुंच पाई है। ना किसी लीडर के अंदर ये दमखम है कि वो बाकी सारी पॉलिटिकल पार्टीज को मिलाकर एक मजबूत कोalition बना ले, जिससे इसराइल के अंदर एक मजबूत गवर्नमेंट बन पाए। नेसेट में मतलब इसराइली पार्लियामेंट के अंदर टोटल सीट्स हैं 120, मेजोरिटी के लिए 61 चाहिए, लेकिन इसराइल की चौहत्तर साल की हिस्ट्री में कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि कोई एक सिंगल पॉलिटिकल पार्टी या सिंगल लीडर एक झंडे के नीचे सरकार बना पाए, और इसका सबसे बड़ा रीजन है आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस। लेकिन करंटली भी इसराइल के अंदर वही हो रहा है और अब ये बहुत ज्यादा डीप हो गया है। चाहे आप किसी भी लीडर या किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को ले लें, चाहे वो बेंजामिन नेतन्याहू हो या उनकी पार्टी हो, साथ में गांट्स और नेफ्टाली बेनेट और यार लैपिड, कोई भी हो, इन सब में से किसी के अंदर ये दम नहीं है कि वो इसराइल के अंदर या तो अकेले जीत जाए या बाकी लोगों को एक साथ मिलाकर कोalition बना के एक गवर्नमेंट फॉर्म कर ले। वैसे तो चौहत्तर साल की हिस्ट्री खराब है, कभी ऐसा हुआ ही नहीं। वो इसलिए नहीं हुआ क्योंकि आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस हैं। तीन बड़े जत्थे बने हुए हैं इसराइल में। पहला है कंजर्वेटिव यहूदी, लिबरल यहूदी और तीसरा है अरब्स, जो अपने आप को फुल फ्लेज Palestinian कंसाइडर करते हैं और ये एक हिसाब से हिस्टोरिकली बिल्कुल करेक्ट भी है। अब अगर आप कंजर्वेटिव्स की बात करेंगे तो इनमें आपसी मारामारी है, क्योंकि कंजर्वेटिव यहूदी वोटर्स के लिए नेतन्याहू किंग है, लेकिन इसका एक और राइवल है एविगडोर लिबरमैन, ये भी कंजर्वेटिव है। अब लिबरमैन ने कभी कोalition के साथ गवर्नमेंट भी बनाई थी, लेकिन बाद में वो सपोर्ट छीन लिया था और ये कोशिश की नेतन्याहू को बिहाइंड the bars भेज दिया जाए, मतलब जेल के पीछे। वो क्यों? क्योंकि उसका मानना है कि इसने बड़े लेवल पर करप्शन किया है और नेतन्याहू एक चोर आदमी है, वो इसको चोर चोर कहता है। दूसरी तरफ है लिबरल्स। अब लिबरल्स की भी पांच सात पार्टीज हैं।
और उन लोगों के बीच में डीप आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस हैं। आपके लिए समझना इतना ही जरूरी है कि ये लोग कभी साथ में मिलकर सरकार नहीं बना सकते, ना इन्हें कभी इतनी सीट मिल पाएंगी कि ये पांच सात पार्टीज आपस में मिलकर गवर्नमेंट फॉर्म कर लें। ये सिचुएशंस है। और तीसरे अरब्स, अब इनको इसराइली कहना तो मेरे हिसाब से किसी पिजन को क्रो कहना होगा। वो इसलिए क्योंकि ये आइडियोलॉजिकली अलग, ये रिलीजियस वे में अलग, या फिर किसी भी तरह से अगर आप इनका कंपैरिजन इसराइली ज्यूज के साथ करते हैं तो ये एक कंट्री में या एक कॉन्सेप्ट में सेट हो ही नहीं सकते। ये अपने आप को काउंट करते हैं Palestinian पॉपुलेशन में जो बाकी 50 लाख है। मतलब बहुत ज्यादा साफ है कि यहां पर एक डीप Political Instability है और उसी वजह से वो 74 साल से चली आ रही है, लेकिन अब वो नासूर बन चुकी है और आगे चलकर ये और ज्यादा खराब होगी। ये डीप Political Instability में चेंज होगी, मतलब सिचुएशंस इसी तरह की बनी रहेंगी या और ज्यादा बिगड़ेंगी। ये सियासत के लेवल में इसराइल की साफ डेफिनेशन है। एक और बड़ी इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम है, इकोनॉमिक कंडीशंस बहुत तेजी से बिगड़ रही हैं। अब टाइम्स ऑफ इसराइल का ये एक आर्टिकल है कि Israel political stalemate impacts economy more than the Hamas rockets. अब असल में मूडीज ने जो अपनी रिपोर्ट पेश की थी इसराइल की इकोनॉमी को लेकर और उसके डाउनफॉल को लेकर, उसी का ये एक सेंटेंस है। लेकिन ये जो आर्टिकल लिखा है टाइम्स ऑफ इसराइल ने, इसमें भी ऑलमोस्ट 70 टू 80% सारी बातें ठीक हैं। बाकी का 20% वही वाला प्रोपेगेंडा है जो हर 2-3 महीने में आकर अपनी कंट्री की इकोनॉमी की विंडो ड्रेसिंग इसराइल के सेंट्रल बैंक के चीफ करते हैं कि नहीं जी सब कुछ ठीक है, चाहे दोस्त देशों से रिलेशंस खराब हो या उनका फोकस कहीं और हो या कंट्री के अंदर एक डीप Political Instability चले या फिर कंट्री का अरीना बनने की वजह से, अ, रिलीजियस ग्रुप्स के बीच में और ये जो टेंशन बनी हुई है, इन सारी चीजों के बावजूद भी कंट्री की इकोनॉमी ग्रो करेगी। लेकिन हकीकत कुछ और है। वो इसलिए क्योंकि जीडीपी के टोटल शेयर में जो डेट बर्डन है वो 2019 में 60% था, लेकिन 2024 तक वो आकर 80 से 82% के करीब हो जाएगा और इसको इसराइल में कोई भी नहीं रोक सकता। पहले तो सरकार बनेगी नहीं, शेकल उनका डाउन हो रहा है डॉलर के अगेंस्ट। लास्ट में जो इकोनॉमी है वो कुछ महीने पहले 2% के करीब श्रिंक हुई है, लेकिन इन सारी चीजों पर इसराइल में बात नहीं हो रही। अब मैं इस चीज के लिए कंसर्न नहीं हूं, लेकिन अहम चीज ये है कि इसराइल विंडो ड्रेसिंग कर रहा है और दुनिया को बेवकूफ बना रहा है और उसके हालात कुछ और हैं। लेकिन भारत में फुदकने वाले बहुत सारे मंकीज भी हैं जो इस पर बात नहीं करेंगे, जो आपको उनकी, उनसे बेहतर विंडो ड्रेसिंग करके दिखाएंगे। अब इस ग्राफ को देखें, सरकारी टारगेट से हमेशा इन्फ्लेशन ऊपर ही रहेगा, ना तो नीचे आ रहा है ना बराबर हो रहा है। अब इन्फ्लेशन के बारे में मैं आपको अलग से क्यों बता रहा हूं, वो इसलिए क्योंकि इस वक्त इसराइल के अंदर ये एक बहुत बड़ा इशू बन गया है। इस बात को आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि फॉर्मर प्रेसिडेंट इसराइल के बेन्यामिन नेतन्याहू उसने एक कंपेन चलाने की सोची है कि वो इसराइल के अंदर एक लंबी कंपेन इन्फ्लेशन और लिविंग कॉस्ट को लेकर चलाएंगे, क्योंकि पुअर क्लास और मिडिल क्लास बहुत ज्यादा परेशान है इन दोनों इशू को लेकर। साथ में टीचर्स एक बड़ा एहतजाज कर रहे हैं, हो सकता है सितंबर में इसराइल के अंदर स्कूल ही ना खुले, क्योंकि टीचर्स ने कहा है अब काम तभी करेंगे जब वर्किंग कंडीशंस ठीक होंगी और सैलरी बढ़ेंगी। सरकारें हमें धोखा दे रही हैं, चाहे इससे पहले नेतन्याहू की गवर्नमेंट हो या बाद में अब ये जो केयर टेकर पीएम है या इससे पहले जो कोalition वाली गवर्नमेंट थी, ये सारे के सारे मिलकर धोखा दे रहे हैं। कंडीशंस ठीक होनी चाहिए। नेतन्याहू का नाटक अभी चालू है, लेकिन कंडीशंस नेतन्याहू के टाइम से ही खराब है या उसी वक्त खराब होनी शुरू हो गई थी। 18% के करीब जो हाउसिंग कॉस्ट है वो एक साल में इसराइल के अंदर बढ़ा है और ये और ज्यादा बढ़ सकता है। मतलब वहां की सिचुएशंस गवर्नमेंट के हाथ में नहीं और वो गवर्नमेंट नहीं है, मजाक है। साथ में इसराइल के पॉलिटिकल डैड यूनाइटेड स्टेट्स के लिए भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम खड़ी हो गई मिडिल ईस्ट में। वो ये कि इसराइल की हिस्ट्री में पहली बार ऐसा हुआ है कि पहले तो इसराइल की खुद की गवर्नमेंट नहीं बन पा रही है, वहां एक डीप Political Instability जन्म ले रही है जो और ज्यादा खतरनाक हो सकती है। दूसरी तरफ Palestinian अथॉरिटी में भी डीप डिवीजन पैदा हो रहे हैं, मतलब महमूद अब्बास और उसकी पलटन में वो लोग जिन्हें यूनाइटेड स्टेट्स और इसराइल के एडमिनिस्ट्रेशन ने रमल्ला में बैठाया है ताकि वो इसराइल का वहां पर बैठकर रिप्रेजेंटेशन कर सकें और पैलेस्टीनियंस को गुमराह कर सकें। अब पैलेस्टीनियंस के यहाँ हमास और जो दूसरी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो इसराइल को उसकी भाषा में समझाने की बात करते हैं और कहते हैं जंग है तो जंग ही ठीक, इस तरह के जो ग्रुप्स हैं वो बहुत ज्यादा फेम पकड़ रहे हैं आम पैलेस्टीनियंस के मन में। तो यूनाइटेड स्टेट्स के लिए एक क्रिटिकल सिचुएशंस है और वो नहीं जानता कि इस मामले को सॉर्ट आउट कैसे करें। लास्ट में इसराइल में एक डीप इंटरनल रिलीजियस टेंशन भी है। अब ये कैसे बढ़ रही है और क्यों बढ़ रही है? लास्ट टाइम जब हमास के कॉन्फ्लिक्ट हुए हैं तो इसमें जो अरब पॉपुलेशन है इसराइल की, मतलब वो जिनके पास पासपोर्ट इसराइल का है, दूसरी तरफ इसराइली ज्यूज, इनके बीच में आपसी क्लैशेस हो रहे हैं। इन अरब्स की पॉपुलेशन इसराइल की टोटल पॉपुलेशन में 22% के करीब है, मतलब 20 लाख प्लस लोग। और दूसरी तरफ Gaza और west bank में 50 लाख के करीब Palestinian पॉपुलेशन है, मतलब 70 लाख अरब। और दूसरी तरफ अगर आप ज्यू साइड को देखेंगे तो इनके पास भी 70 लाख प्लस लोग हैं, मतलब इन दोनों की पॉपुलेशन बराबर है। और इनके बीच में आज तक जो बैरियर मेंटेन करता हुआ आया था वो था इसराइल का ब्रूटल टेररिस्ट और रेशियल माइंडसेट वाला एडमिनिस्ट्रेशन। लेकिन अब वो एडमिनिस्ट्रेशन धीरे-धीरे करके क्रैक हो रहा है या चरमरा रहा है। ये वही एडमिनिस्ट्रेशन है जो जमीन चुराता था पैलेस्टीनियंस की और इसके पॉलिटिकल डैड्स यूरोप और अमेरिका से इसको सपोर्ट करते थे, हथियार देते थे, पैसे देते थे। लेकिन अभी पॉलिटिकल डैड्स कहीं और जाकर बिजी हैं, इसलिए यहां पर इसके लिए दिक्कतें खड़ी हो रही हैं। दूसरी तरफ खुद की Political Instability है।
इसराइली अरब्स और इसराइली ज्यूज के बीच में आपस में दंगे होते रहते हैं। Palestinian पॉपुलेशन इसराइलियों के ऊपर हमले करती है। क्यों? क्योंकि इधर से जो इसराइली सेटलर्स हैं वो उनकी जमीनों पर जाकर कब्जे करते हैं, उन्हें भी हथियार दे रखे हैं, वो पैलेस्टीनियंस को मार देते हैं, फिर वो आकर इन्हें मार देते हैं पैलेस्टीनियंस, फिर उसके बाद इनकी मिलिट्री आ जाती है। कुल मिलाकर इसराइल के अंदर एक जंगल राज चल रहा है। इसराइल एक डिजास्टर की तरफ बढ़ रहा है। जो गड्ढा उसने पैलेस्टीनियंस के लिए खोदा था वो उसके लिए अब कब्र बन चुका है। एक simple and one and only solution है इसराइल की सिचुएशंस का कि 1948 वाली बॉर्डर कंडीशंस को लागू कर दिया जाए, यूनाइटेड यरूशलेम Palestine की राजधानी हो, क्योंकि यहूदियों में 80% लोग विदेशी हैं और कोई भी लोकल एथनिक ग्रुप का शख्स अपनी जमीन पर विदेशियों को बर्दाश्त नहीं करेगा, और अगर वो करता भी है तो उसकी डोमिनेंस उसकी जमीन पर होनी चाहिए। इस वीडियो में बस इतना ही था। वीडियो को शेयर करें। Thank you so much for joining us.